छत्तीसगढ़ के शिक्षकों की पीएम श्री योजना में महत्वपूर्ण भूमिका। पीएम श्री योजना, प्रधानमंत्री school for rising India, Bharat सरकार की एक महत्वाकांक्षी योजना है जिसका उद्देश्य देश के 14,500 सरकारी स्कूलों को उत्कृष्टता के केंद्रों में बदलना है। छत्तीसगढ़ में इस योजना के तहत 211 स्कूलों का चयन किया गया है। इन स्कूलों में बदलाव लाने में शिक्षकों की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण होगी। शिक्षकों की जिम्मेदारियां। पाठ्यक्रम का क्रियान्वयन। शिक्षकों को नवीनतम एनसीईटी पाठ्यक्रम का प्रभावी ढंग से क्रियान्वयन करना होगा। इसमें शिक्षण विधियों में बदलाव, गतिविधि आधारित शिक्षा पर ध्यान देना और उच्च गुणवत्ता वाली शिक्षा सामग्री का उपयोग करना शामिल है। विद्यार्थियों का मार्गदर्शन। शिक्षकों को विद्यार्थियों को उनकी रुचि और क्षमता के अनुसार मार्गदर्शन करना होगा। इसमें उन्हें करियर काउंसलिंग, व्यक्तित्व विकास और सामाजिक भावनात्मक शिक्षा प्रदान करना शामिल है। मूल्यांकन और प्रतिक्रिया। शिक्षकों को विद्यार्थियों की प्रगति का नियमित रूप से मूल्यांकन करना होगा और उन्हें प्रतिक्रिया प्रदान करनी होगी। इसमें औपचारिक और अनौपचारिक मूल्यांकन विधियों का उपयोग करना शामिल है। पीएम श्री योजना के तहत शिक्षकों को मिलने वाला समर्थन। प्रशिक्षण और क्षमता निर्माण। शिक्षकों को नवीनतम शिक्षण विधियों, प्रौद्योगिकी के उपयोग और मूल्यांकन तकनीकों में प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा। आधारभूत सुविधाओं का विकास। स्कूलों में स्मार्ट क्लासरूम, विज्ञान प्रयोगशालाएं, पुस्तकालय और खेल के मैदान जैसी बेहतर सुविधाएं प्रदान की जाएंगी। वित्तीय सहायता। स्कूलों को अतिरिक्त वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी ताकि वे शिक्षण सामग्री, प्रौद्योगिकी और अन्य संसाधनों की खरीद कर सकें। निष्कर्ष। पीएम श्री योजना शिक्षा के क्षेत्र में एक क्रांतिकारी बदलाव लाने की क्षमता रखती है। छत्तीसगढ़ के शिक्षकों की इस योजना में सफलता के लिए महत्वपूर्ण भूमिका होगी। शिक्षकों को अपनी जिम्मेदारियों को पूरी लगन और समर्पण के साथ निभाने के लिए तैयार रहना होगा। यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि यह केवल एक संक्षिप्त विवरण है। अधिक जानकारी के लिए आप निम्नलिखित संसाधनों का उल्लेख कर सकते हैं। पीएम श्री योजना की आधिकारिक website H T T P S colon slash slash P M S H R E S C H O L S dot E D U C A T O N dot G O V dot I N slash.
छत्तीसगढ़ शिक्षा विभाग की website H T T P S colon slash slash E D U P O R T L dot C G dot N I C dot I N slash media लेख और समाचार रिपोर्ट। यह भी ध्यान रखें कि योजना अभी भी प्रारंभिक चरण में है और इसमें कुछ बदलाव हो सकते हैं।